वास्तुशास्त्र में धार्मिक और वैज्ञानिक पारंपरिक मान्यताओं के साथ साथ प्राकृतिक तत्वों के महत्व को भी मान्यता दी जाती है। इसलिए वास्तुशास्त्र में कुछ पेड़ पौधों को शुभ माना गया है जो घर में स्थापित किए जाते हैं और कुछ को अशुभ माना गया है जिन्हें घर से दूर रखने का सुझाव दिया गया है। वास्तुशास्त्र में कुछ खुशबूदार फूलों को शुभ माना जाता है और घर में उन्हें लगाने का सुझाव दिया जाता है। इन फूलों की महक और प्राकृतिक गुणों को वास्तु में महत्वपूर्ण माना जाता है। निम्नलिखित फूल वास्तुशास्त्र में खास रूप से प्रशंसित होते हैं। जैस्मिन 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 को सुंदरता, प्रेम, सुख और आनंद के प्रतीक के रूप में माना जाता है। इसे घर में लगाने से तरक्की मिलती है और बिजनेस में भी लाभ मिलता है। रोज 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 को प्रेम, शांति, धैर्य और शुभ के प्रतीक के रूप में माना जाता है। ये फूल अपनी महक और सुंदरता के लिए प्रसिद्ध है और घर में स्थापित करने से आनंद और प्रसन्नता की भावना उत्पन्न होती है। गुलाब का फूल। गुलाब का फूल वास्तुशास्त्र में वास्तविक रूप से बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है और इसे घर में स्थापित करने के लिए कई उपाय भी किए जाते हैं। इसे घर की दक्षिण पश्चिम दिशा में रखने का कारण है कि इस दिशा में धन, सुख और समृद्धि की ऊर्जा अधिक होती है और गुलाब के फूल का प्रयोग इस ऊर्जा को बढ़ाने और नकारात्मकता को नष्ट करने में मदद करता है। इसके अलावा गुलाब का फूल प्रेम, सौभाग्य और आर्थिक समृद्धि का प्रतीक होता है। यह वैभव लक्ष्मी को प्रिय होता है और घर में धन की स्थिति को सुधारने में मदद करता है। वास्तुशास्त्र में ये बताया जाता है कि गुलाब का फूल लगाने से अपार आर्थिक लाभ होता है। लिली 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 को शुभता, शुद्धता, शांति और प्रेम के प्रतीक के रूप में माना जाता है। ये फूल सुंदरता, गरिमा और समृद्धि की भावना को प्रकट करता है और आत्मिक शुद्धता लाता है।